Welcome back. आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम जानेंगे कि इस Amazon और Flipkart सेल में आपको कौन सी best 32 inch TV बाय करनी चाहिए जो कि आपके बजट में भी फिट हो और आपके सारे रिक्वायरमेंट्स को भी फुलफिल करे। तो यहाँ पर मैंने आप सभी के लिए कुछ best 32 inch TV select करे हैं जिनमें आपको काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी और काफ़ी अच्छी ऑडियो क्वालिटी मिल जाती है। साथ ही साथ इन सभी टीवीज़ में आपको काफ़ी सारे डिस्काउंट्स भी मिलने वाले हैं, तो प्राइसिंग भी यहाँ पर इनकी काफ़ी कम हुई है। इसी के साथ इस वीडियो को मैंने काफ़ी सिंप्लीफाइड वे में बनाया है ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो और आप इजीली टीवी डिसाइड कर पाएँ कि आपके लिए कौन सा सही होगा। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन होता है, because बहुत सारे डील्स हैं, बहुत सारे ऑफर्स हैं, तो कंफ्यूजन हो सकता है, तो आप मुझसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। जी हाँ, आप डायरेक्टली मुझसे वन टू वन चैट कर सकते हैं इंस्टाग्राम के थ्रू। इंस्टाग्राम की जो आईडी है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में टॉप पर दी हुई है, तो आप जाके वहां पर अपनी रिक्वायरमेंट और आपका बजट बताइए एंड मैं आपको 24 घंटे के अंदर रिप्लाई कर दूंगा और फिर हम मिलकर डिसाइड करेंगे कि आपके लिए आपके बजट के अकॉर्डिंग कौन सी टीवी सही है। तो लिंक वगैरह डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी इन सभी टीवीज़ की जो बाइंग लिंक्स है वो भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। एंड बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, ये सब आपको पता ही है, बताने की जरूरत नहीं है। चलिए टॉपिक पर बात करते हैं। तो यहाँ पर Amazon Flipkart की सेल शुरू होने वाली है। शायद से अगर आप वीडियो थोड़ा लेट देख रहे हैं तो सेल ऑलरेडी शुरू हो चुकी होगी। ये बेस्ट टाइम है टीवीज़ बाय करने का, काफ़ी अच्छे डिस्काउंट्स मिल रहे हैं यहाँ पर। इसके बाद जो अगली सेल आएगी शायद वहाँ पर आपको इतने अच्छे डिस्काउंट्स ना मिले, तो मेरे हिसाब से बिल्कुल सही टाइम है। वेल, यहाँ पर और एक बात मैं यहाँ पर मेंशन करना चाहूँगा। देखिए यहाँ पर मैंने टोटल 9 टीवी सेलेक्ट करे हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं। अब यहाँ पर इसका ऐसा बिल्कुल मतलब नहीं है कि जो टीवी फर्स्ट नंबर पर है वही सबसे बेस्ट है, जो टीवी नाइन्थ नंबर पर है वो बिल्कुल भी अच्छा ऑप्शन नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर एक टीवी अपने अपने बजट में काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आते हैं। अगर आप ऑब्वियसली बात, अगर आप ज़्यादा पैसा स्पेंड करोगे तो आपको अच्छी क्वालिटी मिलेगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जो टीवी लास्ट नंबर पर है वो अच्छी नहीं, उसमें आपको क्वालिटी अच्छी नहीं मिलेगी। जितने भी टीवीज मैंने सेलेक्ट करे हैं वो सभी टीवीज अपने अपने बजट में काफ़ी अच्छे ऑप्शन निकल कर आते हैं। तो यहाँ पर हम शुरू करते हैं सबसे लोएस्ट बजट से। यहाँ पर अगर आप इस समय एक Smart TV लेना चाहते हो, अच्छी ब्रांड की तरफ से टीवी लेना चाहते हो, तो मेरे हिसाब से आपका जो बजट है वो एटलीस्ट ग्यारह हज़ार रुपये का या फिर साढ़े दस हज़ार रुपये का होना ज़रूरी है, because smart TVs की जो रेंज है वो यहाँ पर इसी से शुरू हो रही है। तो पहली टीवी जो कि मैं आपको रिकमेंड करूँगा, जो कि काफ़ी कम प्राइस में आपको मिल रही है इस सेल के दौरान, वो है Realme Neo। जी हाँ दोस्तों, Realme Neo अभी हाल ही में ही लॉन्च करी गई है एंड इस टीवी की प्राइसिंग पंद्रह हज़ार रुपये रखी गई थी और इस वजह से मैंने कहा था कि टीवी अच्छी नहीं है because काफ़ी ज़्यादा प्राइस हाई है इसका। लेकिन फिलहाल सेल में यह आपको साढ़े दस हज़ार रुपये से लेकर ग्यारह हज़ार रुपये तक की प्राइस में देखने मिलने वाला है। यहाँ पर Realme Neo की बात करी जाए तो इस टीवी में आपको वीए पैनल मिलता है। अब देखिए यहाँ पर बहुत से लोगों को एक कन्फ्यूजन होता है कि यार वीए पैनल अच्छा है या फिर आईपीएस पैनल अच्छा है। देखिए दोनों ही पैनल्स अच्छे हैं, दोनों में अपने अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं। अब ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा पैनल वाला टीवी लेना चाहिए। सिंपल सा है, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए वीए पैनल जो होता है इसमें आपको ब्राइटनेस अच्छी मिलती है। जो ब्लैक कलर्स होंगे ना वो आपको डीप देखेंगे, मतलब कि डार्क देखने मिलेंगे, ब्लैक जो है आपको प्योर ब्लैक देखने मिलेगा, ब्राइटनेस भी अच्छी होती है, कलर्स भी आपको अच्छे देखने मिलते हैं। लेकिन अगर आप वी ए पैनल वाली टीवी लोगे और सपोज ये टीवी है और मैं इतने एक्सट्रीम एंगल से जाके टीवी देखूंगा तो मुझे जो पिक्चर क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं लगेगी। तो वी ए पैनल में वो एक लिमिटेशन होती है। वही मैं अगर I P S panel की बात करूँ तो I P S panel में आपको थोड़ी सी ब्राइटनेस कम मिलती है, जो, जो ब्लैक्स हैं वो उतने ज़्यादा ब्लैक नहीं देखने मिलता है। लेकिन वी ए पैनल के टीवी में आपको व्यू एंगल्स काफ़ी अच्छे मिलते हैं। तो आप, अगर आप टीवी आप लगाओ, लगा रहे हो हॉल में और आप एक्सट्रीम एंगल पर टीवी बैठ के देखोगे तो आपको कोई भी क्वालिटी लॉस नहीं देखने मिलेगा। तो वाइड व्यूइंग एंगल मिलता है आईपीएस में। तो अब यहाँ पे टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको पता है कि आप टीवी ज़्यादा ज़्यादा फ्रंट में ही देखोगे, ज़्यादा साइड में नहीं देखने वाले हो, तो उस केस में आप वीए ले सकते हो, वीए आपको अच्छी पिक्चर क्वालिटी देगी। इसके अलावा अगर आपकी रिक्वायरमेंट कुछ ऐसी है, हॉल में लगाने वाले हो, ज़्यादा साइड से लोग टीवी एंजॉय करने वाले हैं फैमिली मेंबर्स, तो उस केस में आप आईपीएस ले, ले सकते हो। तो I hope ये पॉइंट क्लियर हो चुका होगा। तो जो ये रियलमी की टीवी है इसमें आपको वीए पैनल मिलता है विद डीलिट बैकलाइटिंग। टीवी में पिक्चर क्वालिटी वगैरह अच्छी मिल जाएगी, ट्वेंटी what के स्पीकर्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। टीवी तो काफ़ी अच्छी है, लेकिन टीवी में आपको एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं मिलता है। ये Smart TV है लेकिन एंड्रॉइड टीवी नहीं है, इस वजह से इस टीवी में आपको ब्लूटूथ वगैरह का सपोर्ट मिल जाएगा, वाईफाई का भी सपोर्ट मिलेगा, लेकिन ऐप्स यहाँ पर आपको काफ़ी कम मिलेंगे, सिर्फ यूट्यूब का ही सपोर्ट मिलता है, बाकी छोटे मोटे ऐप्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पर मैं टीवी उन लोगों को रिकमेंड करूँगा, ये थोड़ा सा पार्ट ध्यान से सुनना, ये टीवी मैं उनको रिकमेंड करूँगा जिनका बजट लिमिटेड है, साथ ही साथ वो एक ऐसी टीवी लेना चाहते हैं जिसमें वो मोस्टली सेटअप बॉक्स या फिर डीटीएच के थ्रू कंटेंट एंजॉय करेंगे और कभी कभार अगर उनका मन करे तो वो हॉटस्पॉट या फिर वाईफाई के थ्रू ज़्यादा से ज़्यादा यूट्यूब ऐप ही एंजॉय करेंगे। अगर आपकी रिक्वायरमेंट और आपकी यूसेज इसी तक लिमिट है या फिर लिमिटेड है तो आप Realme Neo consider कर सकते हैं, आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। अगर आप ज़्यादा ऑनलाइन कंटेंट एंजॉय करना चाहते हो, Amazon Prime, Netflix वगैरह के थ्रू कंटेंट देखना चाहते हो, अदर ऐप्स को भी इंस्टॉल करना चाहते हो, तो ये टीवी आपके लिए नहीं है, बिकॉज इसमें एंड्रॉइड ओएस नहीं है, ऐप्स काफ़ी कम है। तो इसका पॉइंट क्लियर हो चुका है। अब हो सकता है कि आपका बजट कम हो लेकिन आप चाहते हो कि यार एंड्रॉयड टीवी मिल जाए तो मज़ा आ जाए, तो अगली टीवी आप कंसिडर कर सकते हैं। जो अगली टीवी है दोस्तों वो है थॉमसन एंड कोडैक की तरफ से। ये दो अलग अलग ब्रांड्स हैं लेकिन इन दोनों की टीवी जो है वो एग्जैक्टली सेम है, तो जो भी आपको सस्ती मिल जाए आप उसे बाय कर सकते हैं, दोनों के स्पेसिफिकेशन एग्जैक्टली सेम है। तो थॉमसन एंड कोडैक की टीवीज में आपको आईपीएस पैनल मिलता है, जैसे कि मैंने बताया अगर आपकी रिक्वायरमेंट वाइड व्यू एंगल्स की है तो आप आईपीएस ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपको आईपीएस पैनल मिलता है, कलर्स काफ़ी अच्छे मिलते हैं, टीवी में आपको पिक्चर क्वालिटी भी अच्छी मिल जाती है, 24 वाट के स्पीकर्स हैं, ऑडियो आउटपुट भी टीवी की काफ़ी अच्छी है। खास बात यह है कि ये टीवीज एंड्रॉइड सर्टिफाइड टीवीज हैं, सारे एंड्रॉइड वाले एप्लीकेशंस यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, यूट्यूब, इसके अलावा Amazon Prime Video, net Netflix नहीं मिलता है, इसके बारे में इसमें मैं बात करूंगा इस पॉइंट पर। तो नेटफ्लिक्स को छोड़ के बाकी सारे ऐप्स का सपोर्ट मिल जाता है। टीवी में आपको वॉइस असिस्टेंट का बटन बटन दिया गया है, वन जी बी की रैम है, एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज यहाँ पर दी गई है, मतलब सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। इस टीवी में आपको सिर्फ नेटफ्लिक्स सपोर्ट नहीं मिलता है, तो अगर आपको लगता है कि आप नेटफ्लिक्स फ्यूचर में नहीं यूज़ करने वाले हो और आपको एक अच्छी Smart TV चाहिए, सर्टिफाइड एंड्रॉइड टीवी चाहिए जिसमें आपको सभी चीज़ों का सपोर्ट मिल जाए, देन उस केस में ग्यारह से साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट में आप कोडैक या फिर थॉमसन को कंसिडर कर सकते हैं। इसके अलावा हो सकता है कि भैया नहीं, मेरा बजट जो है वो भी बारह हज़ार रुपये के आसपास है, लेकिन मुझे ऐसी टीवी चाहिए जिसमें नेटफ्लिक्स भी हो, बिकॉज मुझे लगता है कि मैं आगे फ्यूचर में नेटफ्लिक्स अपने टीवी में यूज़ करूँगा। तो उस केस में रियलमी में तो है नहीं वो, और ना ही अपने थॉमसन एंड कोडैक में नेटफ्लिक्स का सपोर्ट मिलता है। तो अगली टीवी जो आप कंसिडर कर सकते हैं वो है Infinix X1। Infinix X1 काफ़ी अच्छी टीवी है, ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी मिलती है, वीए पैनल दिया गया है, 20 वोल्ट के स्पीकर्स मिलते हैं, सर्टिफाइड एंड्रॉइड टीवी है। टीवी में आपको सभी ऐप्स का सपोर्ट मिल जाता है इंक्लूडिंग नेटफ्लिक्स। तो यहाँ पर सभी चीज़ों का सपोर्ट मिल जाता है। लेकिन यहाँ पर भी एक कमी है, कमी ये है कि रिमोट के अंदर आपको वॉइस असिस्टेंट का बटन नहीं मिलता है, तो आप डायरेक्टली वॉइस कमांड नहीं दे पाएंगे, लेकिन आप टीवी को पूरा यूज़ कर पाएंगे एंड सभी फीचर्स यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। और इस टीवी की जो प्राइसिंग है वो बारह हज़ार रुपये है। तो यहाँ पर बारह हज़ार रुपये के अंदर जितने भी टीवीज़ हैं ना, उनमें आपको कुछ ना कुछ कमी देखने मिलती है। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। देखिए, अगर आप सिंपल यूज़ के लिए सेटअप बॉक्स ही यूज़ करना चाहते हो देन नियो ले लो। अगर आपके लिए नेटफ्लिक्स इंपॉर्टेंट है तो आप इन्फिनिक्स ले लीजिए, वहाँ पर आपको वॉइस असिस्टेंट नहीं मिलेगा बस। लेकिन अगर आप चाहते हो कि, कि यार नेटफ्लिक्स नहीं मिले चलेगा, लेकिन वॉइस असिस्टेंट होना चाहिए, देन थॉमसन या फिर कोडैक ले सकते हो। तो ये तीन बेस्ट टीवीज़ हैं जो कि बारह हज़ार रुपये के बजट में आपको इस सेल में मिलने वाले हैं। इन तीनों टीवीज़ की बाइंग लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दी है। अब देखिए, यहाँ पर अगर आप बजट को थोड़ा सा और बढ़ाओगे तो आपको कुछ और अच्छे टीवीज़ भी देखने मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो अगली टीवी मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा, जो कि बाकी तीनों टीवी से अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है, और ये टीवी है रेडमी की 32-inch tv. रेडमी ने इसे अभी हाल ही में ही लॉन्च किया है। इस टीवी की प्राइसिंग जब लॉन्च हुई थी टीवी सोलह हज़ार रुपये रखी गई थी, लेकिन सेल के दौरान Amazon के ऊपर ये टीवी आपको सिर्फ फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मिलेगा। इस टीवी की बात करी जाए तो टीवी में आपको काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी, काफ़ी अच्छी ऑडियो क्वालिटी मिल जाती है। टीवी में आपको एंड्रॉइड टीवी 11 का सपोर्ट मिलता है। जितने भी टीवी हमने देखे अभी तक उन सभी में ज़्यादा से ज़्यादा हमें एंड्रॉइड 9 देखने मिलता है, लेकिन इसमें डायरेक्टली एंड्रॉइड टीवी 11 का सपोर्ट दिया गया है। पैचवॉल 4.0 का सपोर्ट मिलता है। स्पेशली अगर आप ऑनलाइन कॉन्टेंट एंजॉय करते हो नेटफ्लिक्स, यूट्यूब प्राइम वीडियो के थ्रू, तो आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म से कंटेंट रिकमेंड करे जाते हैं। काफ़ी अच्छा यूजर एक्सपीरियंस आपको मिलता है रेडमी के इन टीवीज़ में। इसके अलावा अगर आपके पास पी एस फोर वगैरह है, आप गेमिंग वगैरह करना चाहते हो टीवी में, तो यहाँ पर आपको ऑटो लो लेटेंसी मोड का सपोर्ट मिल जाता है। वाईफाई कनेक्शन यहाँ पर काफ़ी अच्छा मिलता है बिकॉज डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट दिया गया है। तो ये स्पेशली जो टीवी है मैं उनको रिकमेंड करूंगा जो कि डीटीएच के साथ में ऑनलाइन कंटेंट भी एंजॉय करते हैं अलग अलग ओटीटी प्लेटफॉर्म के थ्रू। उनके लिए टीवी काफ़ी अच्छा होगा बिकॉज इंटरनेट कनेक्शन यहाँ पर काफ़ी अच्छा है, डुअल बैंड वाईफाई दिया गया है एंड जो यूजर एक्सपीरियंस है वो भी काफ़ी अच्छा है। रेडमी का और एक प्लस पॉइंट है दोस्तों कि यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा मिलता है। लॉन्ग टर्म तक यहाँ पर आपको जो है सॉफ्टवेयर अपडेट्स मिलते हैं जो कि बाकी अदर बजट टीवीज़ में नहीं देखने मिलते हैं। तो ये साढ़े चौदह हज़ार रुपये में मेरे हिसाब से ये बेस्ट टीवी है उनके लिए जो कि ऑफलाइन कंटेंट के साथ ऑनलाइन कंटेंट भी एंजॉय करते हैं। इस टीवी का मैं रिव्यू करने वाला हूं, मैंने प्लान किया है इस टीवी को बाय करने का। जैसे ही टीवी अवेलेबल होगी मैं बाय करके आपके लिए detail review video Redmi TV का लेकर जरूर आऊँगा। अब इसके अलावा जो अगली टीवी, अब इससे बेहतर टीवीज़ भी हैं तो हम आगे बढ़ते हैं।
इसकी लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, सभी टीवीज़ के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगली टीवी जो आप कंसिडर कर सकते हैं वो है रियलमी की 2020 की 32-inch tv. इस टीवी को मैंने रेडमी के ऊपर इसलिए रखा है कि यहाँ पर आपको पिक्चर क्वालिटी जो है वो रेडमी से थोड़ी सी बेहतर मिलती है। इस टीवी में आपको वी ए पैनल दिया गया है, 400 निट्स की पीक ब्राइटनेस आपको टीवी के अंदर देखने मिल जाती है, 24 वॉट के स्पीकर्स दिए गए हैं, तो पिक्चर एंड ऑडियो क्वालिटी आपको थोड़ी सी बेहतर मिलेगी। इसमें आपको एंड्रॉइड 9 देखने मिलता है, one G B RAM, eight G B internal storage देखने मिल जाता है, सभी ऐप्स का सपोर्ट मिलता है। ये जो रेडमी और रियलमी और इसके अलावा जितने भी आगे टीवीज़ हैं, ये सभी टीवीज़ आपको सभी फीचर्स के साथ मिलते हैं, कोई कमी नहीं देखने मिलती है। वो सिर्फ बारह हज़ार रुपये के बजट में आपको एक आधा फीचर नहीं मिलता, लेकिन उसके ऊपर के सभी टीवीज़ में आपको सभी फीचर्स दिए गए हैं। तो रियलमी के इस टीवी की बात करी जाए तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है और इस सेल में ये टीवी आपको तेरह हज़ार रुपये में मिलेगी। अब हो सकता है कि यहाँ पर आपको कंफ्यूजन हो कि भैया रेडमी बाय किया जाए या फिर रियलमी बाय किया जाए, बिकॉज रियलमी सस्ता दिख रहा है। देखिए ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। लाइक, लाइक अगर आपकी main priority picture and audio है और आपको बाकी सारे फीचर से कुछ उतना ज़्यादा लेना देना है नहीं, देन डेफिनेटली आप रियलमी कंसिडर कीजिए। लेकिन अगर आप चाहते हो, आप ऑनलाइन कंटेंट भी ज़्यादा एंजॉय करना चाहते हो और आप चाहते हो कि आपको एक अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस मिले एंड सपोर्ट वगैरह काफ़ी अच्छा मिले, कुछ यूनिक फीचर्स में मिले, लाइक अगर आप पी एस फाइव वगैरह यूज़ करते हो, पी एस फोर वगैरह यूज़ करना चाहते हो टीवी के अंदर, देन उस केस में आप रेडमी कंसिडर कर सकते हो। टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट जो टीवी मैं आप सभी को रेकमेंड करूंगा वो है रियलमी की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, रियलमी ने इस साल अपने एक और एक नई टीवी को लॉन्च किया है जो कि 32 इंच की स्क्रीन साइज के साथ आता है और इस टीवी में आपको फुल एचडी का रेजोल्यूशन मिल जाता है। नॉर्मली जितने भी 32 इंच वाले टीवीज़ हैं उनमें आपको सिर्फ एच डी रेडी रेजोल्यूशन मिलता है, लेकिन इस टीवी में आपको फुल एच डी का रेजोल्यूशन दिया गया है। बाकी सर्टिफाइड एंड्रॉइड टीवी है, पिक्चर एंड ऑडियो आपको अच्छी मिल जाती है। अब सवाल आता है कि क्या ये full H D TV buy करना चाहिए या फिर नहीं। देखिए ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप टीवी से कितना दूर बैठ के टीवी को एंजॉय करते हो। अगर आप टीवी के काफ़ी नज़दीक बैठते हो, ज़्यादा दूर नहीं बैठते हो, उस केस में फुल एच डी लेने का एक प्लस पॉइंट है कि आपको डिटेलिंग्स काफ़ी अच्छी मिलेंगी। लेकिन अगर आप टीवी से दूर बैठते हो, लाइक फाइव सिक्स फीट दूर बैठते हो, तो उस केस में एच डी और फुल एच डी आपको बराबर ही लगेगा। तो उस केस में आपको रियलमी बाय करने की जरूरत नहीं है। आप इससे अच्छी कुछ और टीवीज़ है जो कि एच डी रेडी रेजोल्यूशन के साथ आती हैं, आती हैं, वो आप कंसिडर कर सकते हो। लेकिन आप ज़्यादा दूर नहीं बैठते हो, टू टू थ्री फीट बैठते हो, तो आप डेफिनेटली इसको कंसिडर कर सकते हो। रेजोल्यूशन यहाँ पर अच्छा मिलता है। बाकी टीवी भी काफ़ी अच्छी है। इसकी प्राइसिंग सोलह से सत्रह हज़ार रुपये तक सेल के अंदर होने वाली है। आई थिंक अठारह हज़ार रुपये होगी। हाँ, एक, एक बार आप चेक कर लेना, मैं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब बढ़ते हैं हमारे अगले टीवी की तरफ जो कि पिछले मिलने वाले सभी टीवी से अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है और ये टीवी है नोकिया की तरफ से, नोकिया 2020। इस टीवी की अगर दोस्तों बात करी जाए तो टीवी में आपको वीए पैनल दिया गया है, काफ़ी बेहतरीन पिक्चर क्वालिटी एंड टीवी में आपको 39 वॉट के ऑन क्यू पावर्ड स्पीकर्स दिए गए हैं। जी हाँ, आपको यहाँ पर साउंड बार बाय करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक सिनेमैटिक एक्सपीरियंस यहाँ पर आपको मिलने वाला है। एंड टीवी में आपको एंड्रॉइड वाले सारे फीचर्स मिल जाते हैं, सर्टिफाइड एंड्रॉइड टीवी है, टीवी का लुक और डिजाइन भी काफ़ी अच्छा है। ये टीवी आपको इस सेल के दौरान सोलह से सत्रह हज़ार रुपये तक देखने मिल सकती है एंड डेफिनेटली ये टीवी काफ़ी अच्छी निकल कर आती है, आप इसे बाय कर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करते हैं अदर ऑप्शन की, इससे भी बेहतर ऑप्शन अगर आप चाहते हो, अगर आपका बजट अच्छा है, देन आप Motorola Z X two consider कर सकते हो। Motorola Z X X two को मैंने खुद रिव्यू करा है, चैनल पर आप चेकआउट कर सकते हैं वीडियो। इस टीवी की अगर बात करी जाए तो ये एक 32 इंच टीवी है, लेकिन इस टीवी में जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो सभी 4K TVs वाले हैं। लाइक इसमें आपको टेलीविजन डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट मिलता है, 40 वॉट के स्पीकर्स आपको मिलते हैं, VA पैनल दिया गया है, काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी मिलती है, two G B RAM, sixteen G B internal storage यहाँ पर आपको देखने मिल जाता है। इसी के साथ टीवी में आपको एंड्रॉइड टीवी 10 का सपोर्ट दिया गया है, लेटेस्ट GPU और फास्टेस्ट प्रोसेसर यहाँ पर आपको देखने मिल जाए। तो काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है मोटोरोला Smart TV में आपको जो देखने मिलता है। और मेरे हिसाब से अगर आप एक, आपको बजट का कोई इशू नहीं है और आप एक बेस्ट एंड्रॉइड टीवी लेना चाहते हैं तो उस केस में आपको directly Motorola Z X two ही रिकमेंड करूंगा। इस टीवी की प्राइसिंग फिलहाल 21,000 रुपीज़ है, लेकिन सेल में ये टीवी आपको 18 से उन्नीस हज़ार रुपये तक देखने मिल जाए तो काफ़ी अच्छी डील होगी, आप इसे बाय कर सकते हैं। तो ये हो गए सभी एंड्रॉइड टीवीज़। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि मेरे हिसाब से अगर आपका बजट बीस हज़ार रुपये है तो सबसे पहली टीवी यानी फर्स्ट प्रेफरेंस आपको कौन सी टीवी को देना चाहिए। तो जो टीवी मैं आपको रेकमेंड करूंगा फर्स्ट नंबर पर वो है Samsung Wonder entertainment smart TV. इस टीवी की दोस्तों बात करी जाए तो सबसे पहली बात, ये सैमसंग जैसे बड़े ब्रांड की तरफ से आता है तो आफ्टर सेल सर्विस आपको बाकी सारे टीवी से काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। यहाँ पर ब्रांड वैल्यू अच्छी मिलती है। इसके अलावा टीवी में आपको VA पैनल दिया गया है, पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, 20 वॉट के स्पीकर्स हैं। अब यहाँ पर कुछ लोगों को लगता है कि टीवी में आपको एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं मिलता है, टाइजन ओएस मिलता है, तो टाइजन ओएस में ज़्यादा ऐप्स का सपोर्ट नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। जितने भी पॉपुलर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं सबका ऑफिशियल सपोर्ट आपको सैमसंग की टीवी में दिया गया है, साथ ही साथ गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट भी दिया गया है। बस जो कुछ एक्स्ट्रा गेम्स वगैरह होते हैं और कुछ फ्री वाले ऐप्स होते हैं उनको आप एंड्रॉइड टीवीज की तरह सैमसंग में डाउनलोड नहीं कर सकते हो, इतनी लिमिटेशन है। बाकी कंप्लीट Smart TV है और मेरे हिसाब से अगर आपका बजट अच्छा है देन डेफिनेटली आपको सैमसंग कंसिडर करना चाहिए, लेकिन अगर आप एंड्रॉइड लेना चाहते हो तो आप बाकी सारे टीवीज को भी कंसिडर कर सकते हो। तो ये थे top 9 best 32 inch smart TVs जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छे ऑप्शन निकल कर आते हैं। सभी टीवीज काफ़ी अच्छे हैं, बस यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आपका बजट क्या है, और उस हिसाब से आप जो है चूज कीजिए कि आपके लिए कौन सा टीवी सही होगा। कंफ्यूजन है, नहीं समझ में आ रहा है, आप डायरेक्टली मुझसे इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, फिर हम मिलकर डिसाइड करेंगे कि आपके लिए कौन सा टीवी लेना सही होगा। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर कर देना, चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।